नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव 22 अप्रैल से कक्षाएँ सुबह सात बजे से। झारखंड में अत्यधिक गर्मी व लू को देखते हुए सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों के समय में बदलाव किया गया है। कक्षा केजी से आठवीं की कक्षाएँ 22 अप्रैल से सुबह सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक चलेंगी। वहीं कक्षा नौ से ऊपर की कक्षाएँ सुबह सात बजे से बारह बजे तक चलेगी। इस बाबत शनिवार को आदेश जारी कर दिया गया है। झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार यह आदेश अगले आदेश तक लागू रहेगा। बता दें, झारखंड हीट वेव की चपेट में है, तपती गर्मी से लोग परेशान हैं। स्कूली बच्चों की परेशानी भी बढ़ी हुई थी। मौसम के बदले मिजाज, अत्यधिक गर्मी और लू को देखते हुए झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव को लेकर शनिवार को आदेश जारी कर दिया है। उलगुलान महारैली को लेकर वाहनों के रूट व पार्किंग स्थल निर्धारित। रांची के प्रभात तारा मैदान में रविवार को होने वाले उलगुलान न्याय महारैली को लेकर रांची पुलिस ने सुरक्षा और ट्रैफिक व्यवस्था की तैयारी पूरी कर ली है। सुरक्षा व्यवस्था में 2000 जवान और अफसर तैनात रहेंगे। बता दें, महारैली में शामिल होने के लिए बाहर से आने वाले लोगों के वाहनों के लिए रूट और पार्किंग स्थल निर्धारित किए गए हैं। ट्रैफिक एसपी ने रूट लाइन और पार्किंग को लेकर शनिवार को आदेश भी जारी कर दिया है। गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, रामगढ़, बेड़ो, इटकी, रातू, कांके, मांडर, चान्हो और बुढ़मू की ओर से आने वाले वाहन कांठी टांड़ से रिंग रोड होते हुए दलादली और यहां से नयास राय रिंग रोड होते हुए बालालौंग मोड़ पहुंचेंगे। इसके बाद यहां से धुरवा डैम होते हुए धुरवा बस स्टैंड के बाएं सखुआ और आम बागान पहुंचेंगे और यहीं वाहनों को पार्क करेंगे। झारखंड में लू अलर्ट, पंद्रह जिलों में पारा इकतालीस पार। झारखंड में गर्मी का सितम जारी है। शनिवार को राज्य के कई हिस्सों में लू चली। शनिवार को राज्य के पंद्रह जिलों में अधिकतम तापमान इकतालीस डिग्री पार कर गया। वहीं पूर्वी सिंहभूम के बहरागोड़ा में अप्रैल माह में गर्मी का रिकॉर्ड टूट गया है। यहाँ अधिकतम तापमान छियालीस पॉइंट चार डिग्री पहुँच गया है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में राज्य के 14 जिलों में लू चलने का येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान राजधानी रांची का अधिकतम तापमान 40 डिग्री और संताल कोल्हान व पलामू प्रमंडल के जिलों का तापमान 43 से 45 डिग्री के बीच रह सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक शनिवार को कोल्हान के सरायकेला का अधिकतम तापमान 45.4 डिग्री दर्ज किया गया है। इंडी की रैली विकास विरोधियों का जमावड़ा, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उलगुलान रैली को लेकर इंडी गठबंधन पर प्रहार किया है। उन्होंने कहा है कि रांची में इंडी गठबंधन की ओर से आयोजित रैली में देश विरोधी, सनातन विरोधी, झारखंड विरोधी, विकास विरोधी लोगों का जमावड़ा हो रहा है। इसमें वही लोग शामिल हो रहे हैं जिसने झारखंड को बेचने और खरीदने का काम किया है।
बाबूलाल मरांडी शनिवार को पार्टी के मीडिया सेंटर में संवाददाताओं से बातचीत कर रहे थे। मरांडी ने कहा है कि आम लोगों की भी यही राय है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि रैली में शामिल होने वाले लोग सत्ता में आने पर सारा समय लूटने में लगाते हैं। हेमंत सोरेन भी चार साल सरकार में रहे, आज वे जेल में हैं। जैसी करनी वैसी भरनी वाली कहावत उन पर चरितार्थ हो रही है। Jharkhand की जनता सब जानती है। हेमंत सोरेन मामले में सद्दाम हुसैन को न्यायिक हिरासत में भेजा। जमीन घोटाला मामले में गिरफ्तार जमीन कारोबारी सद्दाम हुसैन को 12 दिनों तक रिमांड पर पूछताछ के बाद ईडी ने शनिवार को रांची स्थित पीएमएलए की विशेष अदालत में प्रस्तुत किया। अदालत के आदेश पर ईडी ने सद्दाम हुसैन को न्यायिक हिरासत में रांची के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में भेज दिया है। बता दें, सद्दाम हुसैन गत वर्ष 14 अप्रैल 2023 को सेना के उपयोग वाली भूमि की अवैध तरीके से खरीद बिक्री मामले में गिरफ्तार हुआ था। उसके बाद से ही वह जेल में था। उस वक्त बड़गाई अंचल का तत्कालीन राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद भी पकड़ा गया था, जिसके आवास से भारी मात्रा में सरकारी दस्तावेज मिले थे। हमारा उद्देश्य तानाशाही को समाप्त करना, सीएम चंपाई। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने उलगुलान रैली की तैयारियों का जायजा लेने के बाद शनिवार के दोपहर मीडिया से बात करते हुए कहा है कि हमारा उद्देश्य इस देश से तानाशाही को समाप्त करना है। आप लोगों ने देखा है कि कैसे लोकतंत्र पर हमले किए जा रहे हैं। जिनके नाम पर हम लोगों ने सरकार बनाई है, उसे साजिश के तहत फंसा कर जेल भेज दिया गया है। ऐसा ही कांड नई दिल्ली की सरकार के साथ भी हुआ। इस रैली का मकसद देश में लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करना भी है। पहले दिल्ली में सरकार को गलत तरीके से ठहराया गया। Jharkhand में भी ऐसा ही प्रयासों को देखकर झामुमो के नेतृत्व में परिवर्तन का निर्णय लेना पड़ा। जरा सोचिए, जिस चेहरे को देखा कर हमें बहुमत मिली, वही सलाखों के पीछे ढकेल दिया गया है। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के भाई और Jharkhand कैबिनेट में मंत्री बसंत सोरेन ने शनिवार को उलगुलान रैली को लेकर प्रभात तारा स्कूल के मैदान में तैयारियों का जायजा लेने के बाद मीडिया से बात करते हुए दिखे। Jharkhand सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा की डेट जारी। Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के तहत इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पदों पर नियुक्ति हेतु परीक्षा 27 अप्रैल से आयोजित की जाएगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने शनिवार को परीक्षा की तिथियों की घोषणा कर दी है। यह परीक्षा रांची, बोकारो, धनबाद एवं पूर्वी सिंहभूम के विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। आयोग के अनुसार इस परीक्षा में भाग लेने के लिए प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय पत्र के लिए प्रवेश पत्र अलग अलग जारी किया जाएगा। प्रथम पत्र की परीक्षा में भाग लेने के लिए प्रवेश पत्र 24 अप्रैल से आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकेगा। एम एस धोनी के शहर पहुँचे सचिन तेंदुलकर। भारत के पूर्व क्रिकेटर व मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर और उनकी पत्नी अंजलि तेंदुलकर शनिवार सुबह आठ पंद्रह पर बिरसा मुंडा रांची एयरपोर्ट पर पहुँचे। इस दौरान वहाँ पर मौजूद उनके समर्थकों ने सचिन तेंदुलकर का जोरदार स्वागत किया है।
वहीं इस दौरान मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर ने बताया है कि ओरमांझी में युवा फाउंडेशन की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में पहुँचे हैं, जहां युवा महिला खिलाड़ियों को प्रशिक्षित दिया जा रहा है। उन लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए रांची पहुँचे हैं। बता दें, रांची एयरपोर्ट पर सचिन तेंदुलकर की एक झलक पाने के लिए लोगों की काफ़ी भीड़ उमड़ पड़ी थी। सभी सचिन सचिन के नारे लगा रहे थे। इसके बाद वह रेडिसन ब्लू होटल के ओरमांझी के लिए निकल चुके हैं। Jharkhand पुलिस को बड़ी कामयाबी, पीएलएफआई के एरिया कमांडर समेत तीन गिरफ्तार। लोकसभा चुनाव से पूर्व चाईबासा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। कई सालों से आतंक मचाने वाले प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर सोगा हेम्ब्रम उर्फ नाजोम को दो ए के सैंतालीस हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया। इस संबंध में पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि गोइलकेरा के जंगल पहाड़ी क्षेत्र में प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर सोंगा हेम्ब्रम उर्फ नाजोम के अपने दस्ते के कुछ सदस्यों के साथ भ्रमणशील होने एवं गोइलकेरा आनंदपुर थाना क्षेत्र में चल रहे विकास कार्यों बंद कराने तथा संवेदकों से लेवी मांग करने की सूचना प्राप्त हुई थी। झामुमो में महिलाओं को नहीं मिलता सम्मान, सीता सोरेन। दुमका लोकसभा सीट से भाजपा की प्रत्याशी सीता सोरेन ने कहा है कि झामुमो में महिलाओं को सम्मान नहीं मिलता है, इसलिए उन्हें पार्टी को छोड़कर भाजपा में शामिल होना पड़ा। सीता सोरेन शनिवार को जामताड़ा में कार्यकर्ता सम्मेलन के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रही थी। उन्होंने कहा है कि इस बार दुमका में भाजपा को एक तरफा जीत मिलेगी। पिछले चुनाव की तुलना में इस बार अधिक वोटिंग होगी। उन्होंने कहा है कि मैंने चौदह साल तक झामुमो में रहकर जनता की सेवा की है, लेकिन घर परिवार में मुझे कोई सम्मान नहीं मिला। मेरे पति स्वर्गीय दुर्गा सोरेन ने बाबा शिबू सोरेन के साथ Jharkhand आंदोलन में काफ़ी संघर्ष किया, तब जाकर Jharkhand अलग हुआ है। लेकिन राज्य का जिस तरह विकास होना चाहिए था वह झामुमो की सरकार में नहीं हो सका। पार्टी सिर्फ चंद लोगों में सिमट कर रह गई है। गढ़वा में हाथियों ने महुआ चुन रहे शख्स को मार डाला। गढ़वा जिले में हाथियों के झुंड ने जंगल में महुआ चुन रहे एक शख्स को पटक पटक कर मार डाला है। सुबह सवेरे हाथियों के इस उत्पात के बाद जंगल में अफरा तफरी मच गई। जंगल में महुआ चुन रहे अन्य लोग भी डर से भाग गए। इस घटना से लोगों में आक्रोश है। सड़क पर शव रखकर लोगों ने दो घंटे जाम कर रखा था। बता दें कि हाथियों के आतंक से त्रस्त लोगों में वन विभाग के प्रति नाराजगी है। वन विभाग की ओर से मृतक के परिजनों को दाह संस्कार के लिए तत्काल दस हजार रुपये दिए गए। विभागीय प्रक्रिया पूरी करने पर चार लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। धन्यवाद।